नमस्ते दोस्तों। आज हम लोग हैं खरबूजे की फ़ील्ड। देखें अगर इसे हम तो काफ़ी अच्छी वेल मेंटेन है, ग्रोथ अच्छी है। यहाँ पर पहले ये कॉटन का खेत था, कपास लगा हुआ था, जो रोटर किया, रोटर करने के बाद डायरेक्ट ड्रिप फिर से डाला, ड्रिप डालने के बाद सीधा सीधा इसमें ये बीज लगा दिया। बीज में वैरायटी मैं आपको बता दूं तो ये निर्मल कंपनी का 203 नंबर वैरायटी है। काफ़ी अच्छी वैरायटी है, स्टेबल है, ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होने वाली वैरायटियों में से है। यहाँ पर होता क्या है कभी-कभी, जैसे यहाँ पर जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये साढ़े चार एकड़ का फील्ड है और साढ़े चार एकड़ में करीब करीब एक से डेढ़ एकड़ का जो फील्ड है, जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे इसमें येलोनेस दिख रहा है, इसमें पीलापन काफ़ी सारा दिख रहा है, आप देख ही रहे होंगे, दिख पा रहा होगा आपको काफ़ी अच्छे से। इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है, यहाँ पर ड्रिप डला हुआ है और ये जो कोना है, ये कोना एक पूरे खेत का थोड़ा सा दबा हुआ, मतलब यहाँ पर गहरा बोल सकते हैं इसको। तो यहाँ पर पानी स्टोरेज कैपेसिटी ज़्यादा है और ये जो शुरुआती क्षण होते हैं इसमें इसको पानी बहुत कम कम मात्रा में लगता है। ज़्यादा पानी होने की वजह से ये सेंसिटिव, एकदम सेंसिटिव क्रॉप है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है, दिखती है। और अगर हम इसे नहीं समझ पाते हैं तो बहुत से लोग इसे फंगस का नाम दे देते हैं और काफ़ी सारा दूसरा खर, अनर्गल खर्च कर देते हैं। तो कोशिश करें यहाँ पर अगर पानी चल पा रहा हो तो पानी का मैनेजमेंट थोड़ा सा ठीक से सुधार लें तो भी इसमें एक काफ़ी अच्छा सुधार आ जाएगा। इसके अलावा फर्टिगेशन और स्प्रे, ये दो चीज़ें भी यहाँ पर मायने रखेंगी। सजेस्ट करना पड़ेगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम है इसलिए। तो इसमें यहाँ पर शुरुआती क्षण में रूट डेवलपमेंट जो वहाँ पर कमज़ोर हो गया है और कमज़ोर होने के साथ साथ उसे एनर्जी भी कम मिल रही है, तो इंस्टेंट यहाँ पे आ, हमने भाई प्रैक्टिकली भी वर्क किया है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। यहाँ पे एक चौबीस चौबीस जीरो पचास किलो की पैकिंग में आता है, या फिर दस छब्बीस छब्बीस या फिर डीएपी, तीनों में से एक कोई भी एक एकड़ पे दस किलो वो लेना है 200 लीटर पानी के ऊपर, और उसमें लेना है फास्फोरिक एसिड डेढ़ लीटर, डेढ़ किलो के आसपास फास्फोरिक एसिड लेना है, एक लीटर ले लो, सीधा सा है। तो सबसे पहले पानी डालना है, पानी डालने के बाद सॉल्यूबल फॉर्म करने के लिए उसमें फास्फोरिक एसिड लेना है। फास्फोरिक एसिड के बाद हमें वो फर्टिलाइज़र डालना है और उसी में साथ में दो से तीन किलो मैग्नीशियम सल्फेट लेना है, वो भी काफ़ी अच्छा ग्रीनरी के लिए हेल्प करेगा। और इन तीनों को पहले अच्छे से मिक्स करना है। उसमें कोशिश करें एक अच्छा सा झाइम, सीविड एक्सट्रैक्ट, साइटोकाइनेंस इस तरह से हम दे दें ताकि पौधे को एक एक्स्ट्रा एनर्जी अच्छे से मिल जाए। तो ये चीज़ें करना है और उनको ड्रिप में चलाना है। अब ड्रिप चलाने के लिए क्या करना होगा आपको कि उसे कुछ ही समय में आपको कंप्लीट करना है। ऐसा नहीं कि चला रहे हैं एक डेढ़ घंटे तक तो फिर वो प्रॉब्लम करेगा।
एक रोज छोड़कर अभी पानी देना है। ये शुरुआती अवस्था जो होती है, एक रोज छोड़कर ही पानी देना है, पर डे पानी बिल्कुल भी नहीं देना है अभी की अवस्था में। इसके बाद स्प्रे, तो अभी मैंने कुछ पौधे देखे थे जहाँ पर माहू तेला चेपा काफ़ी था, लिप माइनर बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि यहाँ पर हमारा पहला स्प्रे जो गया था अभी एकदम क्लीन है। आप देखिएगा यहाँ पर कोई इंसेक्ट वैसे है नहीं मेजर, कहीं कहीं पर दिखा था, ये लिप माइनर था, ये ख़त्म हो गया है। अब यहाँ पर देखिए तो ये लिप माइनर जो था ये डेड हो गया है, पूरा का पूरा ख़त्म हो गया है। तो लिप माइनर भी नहीं है और पूरा का पूरा क्लीन है एक तरह से इंसेक्ट से बात करें। और करीब करीब मुझे लग रहा है कि यहाँ पर शायद आठ रोज़ पहले आ, कितना आठ एक रोज़ होगा स्प्रे किए हुए, आठ रोज़ के करीब इस हुआ है स्प्रे, पर अभी भी एकदम क्लीन है। और नेक्स्ट स्प्रे जो अभी लगेगा वो कल या परसों में, तो एक इल्ली के लिए भी हम स्प्रे लेंगे। इल्ली के लिए इसलिए ले लेंगे कि वो उसकी एनर्जी बढ़ाकर आगे ग्रोथ नहीं करे, तो इसलिए कि इल्ली का लेंगे। साथ में बवेरिया बेशियाना हमें ज़रूर लेना है ताकि वाइट फ्लाई का पूरा हम खात्मा कर देंगे, क्योंकि वो वाइट फ्लाई को मारता नहीं, वो खा के ख़त्म कर देता है। इसमें एक और चीज़ निकल कर आती है, ग्रोथ। हम देखते हैं कि हम खूब सारा फर्टिगेशन करते हैं फिर भी ग्रोथ नहीं आती है, तो उसके पीछे क्या रीज़न होता है? आ, उसके पीछे रीज़न होता है बोरवेल या कुएं का पानी भी। उसके क्यों? क्योंकि कभी-कभी हम देखते हैं उसका पानी का पीएच काफ़ी हाई हो जाता है और वो पीएच हाई होने की वजह से हम फर्टिगेशन दें या पौधा लेने के लिए सक्षम नहीं रह पाता है। तो बीच-बीच में हमें आ, कुछ ट्रीटमेंट करने होंगे जो नेक्स्ट टाइम मैं आपको बिल्कुल ज़रूर बताऊंगा। और पानी यहाँ पर टोटल कुएं का चल रहा है, काफ़ी अच्छा पानी तो एकदम बहुत सुंदर है। तो कोशिश करें ये जो छोटी-छोटी चीज़ें बताई है इनको ज़रूर कर लें। और अभी का जो समय है, अभी पौधा छोटा है, इसमें विड भी काफ़ी हो रहा है, तो चारा हम निकाल दें, वो एक अच्छी चीज़ है। दूसरा, यहाँ पर बेड वगैरह नहीं बनाया है, तो कोशिश करेंगे कि ये जो बीच की बड़ा सा एरिया है, जो सरफेस छोड़ रखा है, इसमें एक बार बक्खर चलाना है अच्छे से। और बक्खर चलाने के बाद इसी वाले सरफेस में एकदम सेंटर में यहाँ पे पौधे से करीब इधर की तरफ हमें गैप देना है। ये वाली जो हम गैप देंगे, ये वाली यहाँ पौधे से इस गैप के बीच में जो एरिया छोड़ना है, यहाँ से करीब एक फीट से डेढ़, सॉरी डेढ़ फीट के आसपास हम यहाँ पर एरिया छोड़ेंगे, डेढ़ इधर डेढ़ उधर, और बीच का जो सरफेस है ये वाला, इस सरफेस में नाली बना देंगे। तो नाली बनाने से क्या होगा, एक एयर कर्टन बनेगा, और एयर कर्टन जब बनेगा तो इसकी जो रूट डेवलप होकर यहाँ पर आएंगी, उनको ऑक्सीजन लेने में काफ़ी अच्छा सोर्सेस मिल जाएगा। तो एक वो भी इसमें हेल्प होगी। इसके साथ साथ रूट के डेवलपमेंट में किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम नहीं आनी है, तो हमें वो ज़रूर करना है। अभी इसमें एक और बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी प्रॉब्लम आने वाली है, जैसे कॉलर रॉड होता है, रूट रॉड होता है या और भी फंगल आते हैं, विल्ट आती है, तो उनके लिए ट्राइकोडर्मा और सुडोमोनास बहुत ही बेस्ट तरीके से काम करता है। तो हम यहाँ पर ज़रूर ड्रिप में एक बार ट्राइकोडर्मा और सुडोमोनास भी चलाने वाले हैं। और बाकी तो फील्ड अच्छी है, पत्ता भी अच्छा है, इसमें कलर भी अच्छा है, आ, सारा सारा कलर कॉम्बिनेशन सारी चीज़ें अच्छी है। इंसेक्ट भी अगर बात करें तो कोई इंसेक्ट नहीं है यहाँ पे, एकदम पूरा फ्री होकर चल रहा है, पूरा का पूरा सॉफ्ट एकदम बढ़िया है। तो कोशिश करें दोस्तों, ये जो छोटी छोटी चीज़ें इसमें बताई हैं, इन्हें अगर हम अपना ले तो शायद एक अच्छा सा रिस्पॉन्स हम फिर से ले सकते हैं फसल से। और ये एकदम शॉर्ट ड्यूरेशन वाली क्रॉप है, तो हमें बेसल डोजेज बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं। यहाँ पर इनने बहुत जल्दी करी थी उस समय में, क्योंकि ज़्यादा समय नहीं था, बीज लगाना भी था और एकदम एक्साइटेड था थे, तो फास्ट टाइम में इसको कंप्लीट किया। तो अभी अभी हमने इसमें एक बेसल डोजेज भी करवाया है, जिसके अंदर एक एकड़ पे हमने एक डीएपी, एक पोटास और मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट के किट आते हैं, वो हमने यहाँ पर करवाया है। और अभी का जो आ, कुछ एरिया में हमने बाई प्रैक्टिकली कुछ फर्टिगेशन सजेस्ट करे थे, वो भी बहुत प्यारा रिस्पॉन्स आने वाला है उसका, क्योंकि हमारे यहाँ पर हम करके देख चुके हैं। और ये फर्टिलाइज़र यहाँ पर दिया हुआ था, काफ़ी पास में है पौधे से, पर इतना पास में भी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा दूर रहे। यहाँ पर भी डाल सकते हैं, ये नमी होती है काफ़ी और रूट का डेवलपमेंट यहाँ पर काफ़ी होता ही होता है। तो रूट डेवलपमेंट के लिए भी हम यहाँ पर आईबीए भी चलाने वाले हैं बहुत जल्दी। और रिस्पॉन्स आप देख ही रहे हैं काफ़ी अच्छा है। जैसे एक वहाँ का एरिया है जो एकदम सुस्त सुस्त सा है, तो वो भी स्प्रे वगैरह हम देकर इसे कंप्लीट कर लेंगे। शुरुआती अवस्था में जिनके पास ये सारे हार्ड फर्टिलाइज़र और सॉफ्ट नहीं कर पाने की व्यवस्था नहीं हो, तो फिर सजेस्ट करूँगा कि 19-19 ले लें, बीच में कैल्शियम नाइट्रेट ले सकते हैं, बारह इकसठ ले सकते हैं, क्योंकि फास्फोरस कुल मिला के सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट रखता है वो। तो इन चीज़ों को, छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रखें अगर, तो हम एक अच्छा सा उत्पादन ले सकते हैं। बाकी तो आप देख ही रहे हैं क्रॉप, ये वाला एक बेल्ट है जहाँ पर काफ़ी अच्छा है परफॉर्म पूरा का पूरा। ओके।